यूपी के रामपूर के CRPF ग्रुप सेंटर के सब इंस्पेक्टर मोहन लाल भी शहीद हुए थे जिनकी शहादत को याद करते हुए उन्हें भी श्रधांजली दी गई एक वर्ष पूर्व हुआ था कश्मीर के पुलवामा में आतंगी हमला रामपूर ग्रुप सेंटर का सब इंस्पेक्टर मोहन लाल भी उसमें शहीद हो गए थे जिसमें आज शहीद की बरसी है रामपूर CRPF ग्रुप सेंटर में शहीद की शहादत को याद कर उनको श्रधां नहीं मिली बात में उनका जब शव पुलवामा हमले में मिला तो CRPF के अधिकारियों ने उनके शहीद होने की पुस्टी की थी वहीं आपको बता दे कि सब इंस्पेक्टर मोहन लाल CRPF के रामपूर गूर्प सेंटर की 110 बाल्टियन कश्मीर में तैनात है रामपूर के अक्सरों ने बताया कि शहीद SI उत्राखंड के निवासी थी उनका परिवार वहीं रहता है शहीद मोहन लाल का पार्थिव शरीर सीधे उत्राखंड ले जाया जाएगा जहां सम्मान के साथ उनकी अंतेश्टी की गई थी रामपूर से सबदाता रवी सैनी की रिपॉर्ट क्या है अपर रामपूर से आर्पी एफ में सबस्पेक्टर मोहन लाद जो पुलवावा हमले में बिगत साल शहीद हुआ उसकी शहादत को हम सलाम करते हैं शत्शत्रमल और हमें अपने देश के जवानों पर दर्व हैं से आर्पी एफ के जवान इतनी फंड में इतने अपने रायगा नहीं जाएगी हमारा देश ऐसे भीरो पर ऐसे योदों पर गल्व करता है हमें उनको सची श्रिधानजली होगी हमें उनके परिवारों को सांत्वा देते हैं और हम उसको सची श्रिधानजली देते हैं कि आज एकी दिन वो महलाल जी सहर इस्पेक्टर जो रामपुर सी रपी अपमे ते हो बहाँ शईद हुए उनको हम शिर्धा स्मल अर्पित करते हैं और उनकी शिर्धानजली देते हैं जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज